आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है चैनल पर। तो आज से हम लोग William Shakespeare के संदर्भ में एमसीक्यू सीरीज है वो स्टार्ट कर रहे हैं और अभी हम लोग SK Arora की बुक को कंप्लीट कर रहे हैं। इस बुक में जितने भी एमसीक्यू William Shakespeare के संदर्भ में प्रैक्टिस के लिए दिए हैं उन सबको हम डिस्कस करेंगे। तो थर्टी क्वेश्चन आपके लिए आज रहेंगे, थर्टी आपके लिए कल रहेंगे। इस तरह थर्टी थर्टी क्वेश्चन के सेट में आपको इस बुक से सारे एमसीक्यू मिल जाएंगे। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें अगर आपको इस चैनल से ज़रा भी लाभ हो रहा है तो। और वीडियो कैसा लगा, अच्छा बुरा या कोई कमी है वो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। अगर कोई कमी होगी तो हम आगे उसको सुधार करने की कोशिश करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला प्रश्न है, how many plays did Shakespeare write. तो William Shakespeare ने कितने प्ले हैं वो लिखे थे? करेक्ट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा, thirty seven play. He wrote thirty seven play. Next है, the phrase small Latin and less Greek is the is referred to Shakespeare by. तो small Latin and less Greek ये जो फ्रेज है ये किसने शेक्सपियर के संदर्भ में बोली थी? तो ऑप्शन बी करेक्ट आंसर हो जाएगा, बेन जॉनसन। नेक्स्ट है, Stratford is a charming little village in. तो जो स्ट्रेटफोर्ड है ये कहाँ पर था? तो ये वारविकशायर में था। ऑप्शन ए करेक्ट आंसर हो जाएगा, वारविकशायर। नेक्स्ट है, in Shakespeare tragedy the dominant note is. तो जो शेक्सपियर की ट्रेजेडी थी उनमें डोमिनेंट नोट क्या था? तो character is destiny, option C correct answer हो जाएगा इसमें। Holofernes is a school master in one of the Shakespeare play, which play. तो जो होलोफर्नेस है, होलो होलोफर्नेस है, सॉरी होलोफर्नेस है, ये एक स्कूल मास्टर था William Shakespeare के किस प्ले में? तो वही यहाँ पर पूछा है। करेक्ट आंसर यहाँ पर हो जाएगा option D, Love's Labour Lost. Next है, the defeat of Armada in. तो अरमेडा की डिफीट कब हुई थी? 1588 में। ऑप्शन ए करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, the narrative poem we Venus and Adonis is dedicated to. तो जो वीनस एंड एडोनिस थी ये किसके लिए डेडिकेटेड थी? तो देखिए काफ़ी वैसा सवाल है ये, ऑप्शन डी इसमें करेक्ट आंसर हो जाएगा, टू these three. तो देखिए जो हेनरी रियोत्सले है उसको ही अर्ल ऑफ साउथैम्पटन कहते थे और इसी के संदर्भ में बैरन ऑफ टिचफील्ड ये शब्द भी आता है, तो इसलिए यहाँ पर टू these three हो जाएगा ऑप्शन डी। नेक्स्ट है, in 1609 a ship was wrecked in the on the unknown Bermuda Bermudas came to know as. तो यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा the Isle of Devils. Which play of Shakespeare is said to said to be unfinished. तो William Shakespeare का कौन सा प्ले है जिसे अनफिनिश्ड माना जाता है? करेक्ट आंसर इसमें हो जाएगा Henry eighth. A possibly the लॉ तो जो अनफिनिश्ड प्ले है वो है Henry eight and possibly the lost Carnado. तो ये करेक्ट आंसर इसमें हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, question number 10। Shakespeare live in a play loving age. He studied the crowds, gave them what they wanted, and simply reflected their own thought, thoughts and feelings in reflecting the English crowd about him. He unconsciously reflected all crowd, which, uh, are unlike in all age, all ages, hence his continued popularity. Whose opinion is this? तो ये ओपिनियन थी किसकी? ये लॉन्ग की थी William Shakespeare के संदर्भ में। नेक्स्ट है first folio of Shakespeare play came in 1623 and for this credit goes to two actors Heming and Condell. The folio contain 36 plays, one play was not included, which one? तो देखिए William Shakespeare का फर्स्ट फोलियो है वो 1623 में आया और इसका क्रेडिट जाता है हेमिंग एंड कॉन्डेल को और इसमें 36 प्ले हैं वो इंक्लूडेड थे। वैसे William Shakespeare ने 37 प्ले लिखे हैं, तो इनमें से कौन सा एक था जो इसमें शामिल नहीं था? तो ऑप्शन ए करेक्ट आंसर हो जाएगा, पेरिक्लस। नेक्स्ट, नेक्स्ट क्वेश्चन है in a word he is the universal poet, this is the opinion of Long about. तो ये भी शेक्सपियर के संदर्भ में लॉन्ग का स्टेटमेंट है। To study nature in his works is like exploring a new and beautiful country, who said it about Shakespeare? तो ये भी लॉन्ग का कथन है, ऑप्शन बी करेक्ट आंसर हो जाएगा। I don't know, I don't remember that any book of or person or event in my life ever made so great an impression upon me as the plays of Shakespeare, who said. ये बहुत इंपॉर्टेंट लाइन है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है और ये पूछी जा सकती है, तो ऑप्शन ए करेक्ट आंसर हो जाएगा, Goethe. Shakespeare and the King James Bible are the two great conservator of the English speech and one who habitually reads then find himself possessed of a style and vocabulary that are beyond criticism, who wrote. तो ये है लॉन्ग, ये भी लॉन्ग का कथन है। लॉन्ग के स्टेटमेंट है, काफ़ी लंबे लंबे हैं ये। नेक्स्ट है even those who read no Shakespeare are still unconsciously guided by him, for his thought and expression have so pervaded our life and literature that it that it is impossible so long, long as one speaks the English language to escape his influence, who said. तो ये भी लॉन्ग का कथन है।
नेक्स्ट है who published the first life of Shakespeare in 1709? तो ये थे निकोलस रोए, ऑप्शन ए। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट सवाल है, इसको पूछा जा सकता है। Who attacked Shakespeare in a pamphlet called a great great a groat's worth of wit bought with me million of repentance? तो यहाँ पे जो करेक्ट आंसर हो जाएगा Robert Greene. I loved the man and do honour his memory on this side idolatry as much as any. He was indeed honest, of, of an open and free nature, who said. तो ये लाइन है बेन जॉनसन की। बेन जॉनसन की लाइन काफ़ी इंपॉर्टेंट है, William Shakespeare के संदर्भ में पूछी जा सकती है। Globe and Black Fair Blackfriars are the names of theatres which are associated with Shakespeare. तो ग्लोब थिएटर काफ़ी इंपॉर्टेंट है। 1613 में इसमें आग लग जाती है। जब इसमें कौन सा प्ले परफॉर्म हो रहा था आपको कमेंट बॉक्स में बताना है, काफ़ी इजी सवाल है। नेक्स्ट है good friend for Jesus sake forbear to dig the dust enclose here, blessed be the man that spares these stones and cursed be that move in my bones. This rest doggerel over the word greatest poet was in, in intended no doubt as warning to some stupid sexton lest he should empty the grave. Who, who is this poet? तो ये है शेक्सपियर, ऑप्शन ए। नेक्स्ट है Shakespeare probably worked with someone in last two part of Henry sixth and Richard third. Who is? तो ये क्रिस्टोफर मार्लो के साथ में हेनरी सिक्स्थ और Richard third, option A correct answer हो जाएगा। नेक्स्ट है it is said that Henry eighth is a work of Fletcher and Shakespeare. ये मा-, ऐसा माना, ऐसा कहा जाता है कि हेनरी एट्थ है, हेनरी एट्थ जो प्ले है वो William Shakespeare और फ्लेचर का काम है, तो यहाँ पे ये भी ध्यान रखना है। There is one play not ordinary ordinarily found in editions of Shakespeare, but it is often placed among Shakespeare's doubtful works. The greater part of the plays is undoubted, undoubtedly by Fletch-, Fletcher, which plays being referred here. तो यहाँ पे जो करेक्ट आंसर हो जाएगा Two Noble Kinsmen, option A. This play, according to Long, is one of the several crude plays published at first unnamed, un-, anonymously and later attributed to Shakespeare by publishers who desired to sell their wares. It contains a few passages that strongly suggest Shakespeare, but the external evidence is all against the all against his authorship, which plays being referred here. तो ये किस प्ले के संदर्भ में है? तो यहाँ पे हो जाएगा option B, Edward third.
नेक्स्ट है the queen commanded Shakespeare to show the Falstaff in love, the Shakespeare wrote a play which pun. तो यहाँ पे लिखा था Merry Wives Windsor, option A correct answer हो जाएगा क्वीन के कहने पर, तो यहाँ पर ऑप्शन ए करेक्ट आंसर हो जाएगा। शेक्सपियर कंटेम्प्रेरी वाज, तो बेन जॉनसन थे, इसमें कोई डाउट ही नहीं है, ऑप्शन डी करेक्ट आंसर हो जाएगा। Who wrote four books, the Wheel of Fire, the Imperial Theme, the Shakespearean Tempest, the Crown of Life on Shakespeare Shakespearean criticism, तो विल्सन नाइट की ये बुक है, ऑप्शन ए यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। और ये चारों को आप अलग अलग याद कर लें, चारों को ही मिलाने के लिए कभी किसी अन्य बुक के साथ मैच करने के लिए पूछ लेगा, तो इस तरीके से पूछा जा सकता है ये। Other abide our question thou art free, about whom did Matthew Arnold write, तो ये William Shakespeare के संदर्भ में था। अब ये मैथ्यू अर्नोल्ड ने लिखी है O other abide our question thou art free. अब देखिए ये सिर्फ एक इंटेलिजेंस गैस हो सकता है, मैं इसमें हंड्रेड परसेंट कंफर्म नहीं हूँ, लेकिन मैथ्यू अर्नोल्ड और अर्नोल्ड इसमें ओ काफ़ी लंबा खींच रहा है, मैथ्यू अर्नोल्ड, और आप देखिए स्टेटमेंट में ओ ओ दाऊ, तो यहाँ पे जो ओ वाला वर्ड है वो काफ़ी लंबा खिंचा हुआ स्टेटमेंट में दिख रहा है। तो इस तरीके से आप एक दो सवाल निकाल सकते हैं, बस ये गैस है, बस मैं अपना आइडिया आपको दे रही हूँ। Helen's cheek but not here her heart, Cleopatra's majesty, Atalanta's better part, sad Lucretia, Lucretia Lucretia's modesty, who's referred here, तो ये है Rosalind in As You Like It. काफ़ी अच्छा प्ले है William Shakespeare का एज यू लाइक इट, तो ये उसी के संदर्भ में है। तो यहाँ तक आज थर्टी प्रश्न रखते हैं, बाकी के थर्टी कल डिस्कस करेंगे। और कल से कोशिश है कि कल या परसों से आपके लिए एक डेली जो practice set है वो भी कराया जाए, जिसमें आपके लिए दस, दस क्वेश्चन है वो रहें ग्रामर के और दस रहेंगे आपके लिटरेचर के। और इन दस में ग्रामर के जो दस रहेंगे उसमें आपके पाँच सवाल वोकैब पार्ट से रहेंगे और पाँच आपके जनरल ग्रामर से रहेंगे। तो इस तरीके से हम ट्वेंटी क्वेश्चन का एक सेट आपके लिए डेली उपलब्ध कराने की कोशिश में है, जिसका फ्री pdf आपको टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगा। कोई पैसा नहीं, pdf आपको फ्री में मिल जाएगा, आंसर आपको इस चैनल पर मिल जाएंगे डेली। तो आप वो टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लें, उसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया जाएगा। और अगर इस वीडियो में आपको कहीं भी कुछ दिक्कत हो या कुछ सुझाव हो आपका तो कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। और अगर चैनल से लाभ हो रहा हो तो चैनल सब्सक्राइब कर सकते हैं और शेयर भी कर सकते हैं अपने दोस्तों के साथ में और अन्य ग्रुप में। चलिए कल मिलते हैं फिर, धन्यवाद।